हेलो दोस्तों, मैं हूं आयुष और मैं आयुष स्वागत करता हूं आप सभी दोस्तों का एक और बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Uttarakhand parrots में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Budgies parrot के ब्रीडिंग साइन के ऊपर। दोस्तों अगर आपने Budgies parrot पाल रखे हैं तो आपको ये पता होना बहुत ज़रूरी है कि आपका जो Budgies parrot है वो ब्रीडिंग पे आ गया है या नहीं आया है। दोस्तों सबसे पहली बात यही हमें जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो नए भाई लोग होते हैं, जो बिगनर्स होते हैं, वो पता नहीं कर पाते कि हमारा जो Budgies parrot है वो ब्रीड पर आया है या नहीं आया है। तो दोस्तों आज हम इसी टॉपिक पर बात कर लेंगे। उससे पहले अगर दोस्तों आपने हमारे यूट्यूब चैनल Uttarakhand parrots को सब्सक्राइब ना किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो भी वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले। दोस्तों साथ ही साथ आप दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि आपको वीडियो पूरी समझ में आए। दोस्तों अगर आपने Budgies parrot पाल रखे होते तो आपको सबसे पहले ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आपको ये पहचान है कि जो आपके पास Budgies parrot है वो ब्रीडिंग पे आ चुके हैं या नहीं आ चुके हैं, क्योंकि कई बार दोस्तों इसी वजह से बहुत से भाई लोग मात खा जाते हैं। जो Budgies parrot होते हैं वो ब्रीड पे नहीं आए हुए होते हैं और जो नए भाई लोग होते हैं उन्हें मटकी दे देते हैं जल्दी, और फिर होता क्या है कि उनके Budgies parrot ब्रीड नहीं करते हैं। तो दोस्तों आपको ये नहीं करना। अगर आपके यहाँ पे Budgies parrot लाए हुए तीन से चार महीने हो चुके हैं तो दोस्तों आपको सबसे पहले अपने Budgies parrot में ये देखना है कि जो आपके Budgies parrot है वो आपस में चोंच से चोंच मिला रहे हैं। अगर वो आपस में चोंच से चोंच मिला रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि जो आपके Budgies parrot है उनकी पेयरिंग हो चुकी है। ये पहला जो पॉइंट है वो आपको ख्याल में रखना है। अगर आपके जो Budgies parrot है वो चोंच से चोंच मिला रहे हैं तो इसका मतलब आपके Budgies parrot जल्द ही ब्रीड पर आने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों आपके Budgies parrot का जो पहला पॉइंट है वो कंप्लीट हो चुका है, यानी कि वो पेयरिंग कर चुका है और अब वो जल्दी ब्रीड कर देगा। दूसरा पॉइंट का आपको ये ख्याल रखना है कि जो आपका Budgies parrot है उसका मेल जो है वो फीमेल में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाएगा और बहुत ज़्यादा एक्टिव आपको नज़र आएगा। बार बार फीमेल को अपनी तरफ अट्रैक्टिव करेगा तरह तरह की एक्टिविटीज़ से। तो ये एक पहचान है Budgies parrot का जो मेल है वो अपनी जो फीमेल है उसकी उसे अपनी तरफ अट्रैक्टिव करता है। तो इसका मतलब ये है कि आपका जो मेल है वो ब्रीडिंग के लिए तैयार है, रेडी टू ब्रीड है। अब वो जल्दी मेटिंग करेगा और आपके जो Budgies parrot की फीमेल है उसके साथ मेटिंग करके आपके यहाँ जल्दी ब्रीड कर देगा। तीसरी चीज़ दोस्तों आपको देखनी है, जो आपके यहाँ Budgies parrot है वो मटकी सेलेक्ट कर रहे हैं। अगर आपने मटकियाँ लगा दी तो जो आपके Budgies parrot होंगे वो मटकियाँ सेलेक्ट करेंगे और मटकी सेलेक्ट करके दोस्तों वो करेंगे क्या, जो फीमेल है मटकी में काफ़ी काफ़ी टाइम एक्सपेंड करेगी। जब वो मटकी में काफ़ी काफ़ी टाइम एक्सपेंड करेगी तो दोस्तों होगा क्या, इसका मतलब ये है जो फीमेल है उसने आपकी जो मटकी है वो सिलेक्ट कर ली है। जब मटकी सेलेक्ट कर ली और जब वो फीमेल मटकी में टाइम बिता रही है तो इसका मतलब ये है कि जो फीमेल है वो जल्दी अंडे देने वाली है। चौथी चीज़ दोस्तों होता है क्या है कि जो Budgies parrot होते हैं वो आपस में दाना एक्सचेंज करते हैं, यानी कि मेल और फीमेल आपस में जो सीड होती है वो एक्सचेंज करते हैं। इसका मतलब ये है कि आपके जो Budgies parrot है वो जल्दी मेटिंग पे आने वाले हैं। दोस्तों लास्ट में जो पांचवा पॉइंट है उसमें होता है क्या है, जो Budgies parrot होता है वो मेटिंग करने लगते हैं। दोस्तों कई बार देखा ये जाता है जो Budgies parrot पालते हैं वो ये सोचते हैं कि एक या दो दिन में मेटिंग करने के बाद Budgies parrot एग दे देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है दोस्तों। जो Budgies parrot होते हैं पाँच से दस दिन तक मेटिंग करते हैं और लगातार मेटिंग करते हैं। उसके लगभग पाँच से छः दिन बाद जो Budgies parrot की फीमेल होती है पहला अंडा ले करती है। तो आपको इस बात का ख्याल रखना है, मेटिंग के कम से कम पाँच से छः दिन बाद अंडे आते हैं। ऐसा नहीं होता कि आज मीटिंग करी कल अंडे आ जाएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। और जो मीटिंग होती है उसका प्रोसेस काफ़ी काफ़ी लंबा चलता है। तो आपको ये बात ध्यान में रखनी है और आपको गलती नहीं करनी है कि आप ऐसा करने लगे बार बार मटकियाँ चेक करें। जब मीटिंग होती हो तो आप बार बार मटकियाँ चेक ना करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो जो आपकी Budgies parrot की फ़ीमेल है वो खुद को सेफ महसूस नहीं करेगी और फिर वो अंडे ले नहीं करेगी। तो आपको जब मीटिंग चले तो काफ़ी दूर रहना अपने Budgies parrot के केज से और आपको अपने बर्ड्स को डिस्टर्ब नहीं करना है। उससे होगा क्या कि जो आपका बर्ड है वो खुद को सेफ महसूस करेगा और जल्द से जल्द आपके यहाँ पे ब्रीड कर देगा और अंडे ले कर देगा। तो दोस्तों ये कुछ पहचान होती है Budgies parrot की ब्रीडिंग की। अगर आप इन बातों का ख्याल रखते हो तो आपके यहाँ पे ब्रीड होगी बहुत जल्दी। तो दोस्तों ये Budgies parrot के कुछ ब्रीडिंग साइन थे। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक करना ना भूलें। साथ ही साथ हमारे चैनल Uttarakhand Parrots को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो भी वीडियोस को नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.